Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ मुंबई का फेमस मसाला टोस्ट चीज़ सैंडविच की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसमें बहुत सारे वेजिटेबल्स होते हैं और चीज़ से भरपूर होती है। और इसके साथ ही मैं आपके साथ टू टाइप्स की चटनी भी शेयर करूँगी जो सैंडविच में लगाई जाती है। आज की रेसिपी बनाने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी बनाई हुई रेसिपी की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर आज की बनाई हुई रेसिपी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें ताकि आगे भी मैं आपके साथ ऐसी ही नई नई रेसिपी शेयर करती रहूँ। चलिए फिर आज मसाला टोस्ट चीज़ सैंडविच बनाते हैं। सबसे पहले हम सैंडविच की चटनी बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कप हरा धनिया नरम डंठल के साथ और आधा कप पुदीना लिया है। इसे अच्छे से धोने के बाद इसका सारा पानी निकाल लेना है और इसकी चटनी बनाएंगे। अब इसमें दो टुकड़े छोटे अदरक के, 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, दो चम्मच Nylon sev डालेंगे। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है। इसे स्किप करके रायता वाली बूंदी भी डाल सकते हैं। अब इसमें दो चम्मच भुना हुआ चना डालेंगे। इससे भी चटनी का कलर बहुत ही अच्छा आता है। ये चटनी का पानी एब्जॉर्ब करने में हेल्प करता है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काला नमक डालेंगे। अब इसमें आधा नींबू का रस डालेंगे। नींबू के रस से इसका टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है, इसलिए इसे स्किप ना करें। अब इसमें चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे और बिना पानी डाले हुए इसे ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, ये पिस चुका है। इसका कलर और इसका टेक्सचर इसी तरह ठीक होना चाहिए। अब इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सैंडविच की Green chutney बनके तैयार है। Red chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूखी लाल मिर्च लिया है। इसे मैंने एक घंटा पहले पानी में भिगोने के लिए रख दिया था। ऐसा करने से मिर्च आसानी से पीस जाता है। अब इसे पीसने के लिए पानी निकाल के मिक्सर के बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। अब इसमें 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, आधा चम्मच नमक और एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालने से इसका कलर और टेक्सचर काफ़ी अच्छा आता है और बिना पानी डाले हुए इसे ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए, ये पिस चुका है। अब इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। सैंडविच की लाल चटनी भी बनके रेडी है। मसाला टोस्ट सैंडविच बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार आलू लिए हैं। इसे बॉयल कर लिया था और इसके छिलके निकाल के इस तरह से मैश कर लेना है। इस आलू में कहीं पे भी गांठें नहीं होनी चाहिए, इसलिए इसे अच्छे से मैश करेंगे। आलू अच्छे से मैश हो जाने के बाद इसमें एक चौथाई चम्मच काला नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच रेगुलर नमक, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, एक चौथाई चम्मच Amchoor powder और एक चम्मच धनिया पाउडर डाल के इन मसालों को आलूओं में अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ये मिक्स हो चुका है, आलू का मसाला रेडी है। सैंडविच की स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पे एक काकड़ी, दो शिमला मिर्च, एक बीटरूट, एक प्याज और दो टमाटर लिया है, जिसे अच्छे से धो लिया है। 1 कप बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी लिया है। इन वेजिटेबल्स का पतला पतला स्लाइस करके Sandwich में लगाना है, इसलिए इन्हें पहले से कट करके नहीं रखना है। अगर इन्हें पहले ही कट करके रखा तो सब्जियाँ नरम पड़ जाएंगी। Sandwich बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ब्रेड लिया है। ये White Bread है, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब इस ब्रेड के चारों तरफ से साइड के एजेस इस तरह से कट कर लेंगे। अब ब्रेड के ऊपर इस तरह से बटर लगाएंगे। बटर हमें सारे ब्रेड पे लगाने हैं। जब बटर अच्छे से लग जाए तो अब दो ब्रेड पे Green chutney लगाएंगे और दो ब्रेड पे लाल चटनी। चटनियों को ब्रेड पर अच्छे से फैला के लगाना है। अब इसके ऊपर आलू का मसाला बनाया हुआ रखेंगे। इसे ब्रेड के ऊपर इस तरह से फैला लेना है। अब इसके ऊपर बारीक कटी हुई पत्ता गोभी रखेंगे। अब इसके ऊपर इस तरह से कट करते हुए काकड़ी की स्लाइस रखेंगे। इन्हें एकदम पतला कट करना है। इसे दो दो रखना है। इसी तरह शिमला मिर्च को भी बारीक कट करके रख देंगे। इसी तरह बीटरूट को भी कट करके इसके ऊपर रख देंगे। इस तरह इसके ऊपर फैलाते हुए टमाटर और प्याज के भी पतले स्लाइस रख देने हैं। इस पे सब्जियां इस तरह रखें कि टोस्ट करते समय ये बाहर ना निकले। अब इसके ऊपर थोड़ा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और थोड़ा भुने हुए जीरे का पाउडर। अब इसके ऊपर चीज़ को ग्रेट करेंगे। ये देखिए, इस तरह से चीज़ को Sandwich के ऊपर चारों तरफ से फैलाना है। अब लाल चटनी लगा हुआ ब्रेड इसके ऊपर से इस तरह से रख देंगे और इसे टोस्ट करेंगे। इसे मैं गैस पे टोस्ट कर रही हूँ। टोस्टर को गरम करेंगे और इसके ऊपर आधा चम्मच बटर डालेंगे। बटर डालने के बाद इसके ऊपर बटर चारों तरफ फैला देंगे। इसे टोस्ट करते समय गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए। अब इसके ऊपर Sandwich रखेंगे और इसके ऊपर भी बटर इस तरह से लगाएंगे और टोस्टर को बंद करके इसे सेकेंगे। इसे दोनों तरफ से घुमाते हुए सेकना है। ये देखिए, इसके ऊपर कलर आने लग गया है। अब इस पे थोड़ा सा बटर लगाएंगे और फिर से इसे दोनों साइड से सेकना है और इसी तरह इसे चेक करेंगे ताकि इसके ऊपर अच्छा सा कलर भी आ जाए और ये जले भी ना। ये देखिए, इसके ऊपर अच्छा सा कलर आ गया है। अब ये टोस्ट हो चुका है। अब इसे निकाल लेंगे। हल्का ठंडा हो जाने के बाद इसे कट करेंगे। इसे इस तरह से ट्रायंगल कट करना है और इसकी प्लेटिंग करेंगे। ये दिखने में जितने यमी दिख रहे हैं, खाने में उतने डिलीशियस हैं। अब इसके ऊपर चीज़ ग्रेट करके डालेंगे। इस तरह चीज़ डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। मेरी रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। आप भी इसे घर में बनाएं और इन्जॉय करें।